नमस्कार, I am Dr Ankush Sharma, Department of Education, Jagannath University, Jaipur, और हम देख रहे हैं हिस्ट्री ऑफ Ancient India। इसमें हम जो टॉपिक देखेंगे, फर्स्ट यूनिट का टॉपिक है, सबसे पहले हम इसके ऑब्जेक्टिव्स देखते हैं। फर्स्ट ऑब्जेक्टिव है provide knowledge of ancient history. देखिए, कोई भी हम सब्जेक्ट पढ़ेंगे तो सबसे पहले हमको ये पता होना चाहिए कि उसके ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं। अगर हम उसके ऑब्जेक्टिव्स को नहीं समझ पाएंगे तो हम उसको एक्सप्लेन भी नहीं कर पाएंगे। दूसरा हमारा जो ऑब्जेक्टिव्स है looking back at ancient history. देखिए, हिस्ट्री ऐसा सब्जेक्ट है, जब तक हम उसके पिछला जो बैक में जो चीज़ें हैं उनको हम अगर देखेंगे नहीं तो उसको समझना और उसको एक्सप्लेन करना और उससे कुछ चीज़ें जो हमको फ्यूचर में सीखनी चाहिए वो चीज़ हम कभी सीख ही नहीं पाएंगे। तीसरा जो इसका ऑब्जेक्टिव है inclusive of ancient history, and चौथा जो हमारा इसका फोर्थ जो ऑब्जेक्टिव है recognise history, history source, and last acquire interest in ancient history. तो ये ऑब्जेक्टिव्स को ध्यान में रखकर और हम इस पेपर को हम पढ़ेंगे और स्टेप बाय स्टेप हम इनके एक एक पॉइंट्स को हम देखते जाएंगे। फर्स्ट यूनिट का जो हम देख रहे हैं उसमें है main source of the history of India. यहाँ हम देखेंगे कि हिस्ट्री के कौन-कौन से ऐसे सोर्सेज हैं जिनसे हम सीख सकते हैं, हिस्ट्री को पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं। क्योंकि हिस्ट्री कोई ऐसा, कोई ऐसी चीज़ नहीं है, कहानी नहीं है कि हम उसको एक रात में सुने, समझें और फिर वो कहानी का दी एंड हो जाए, ऐसा नहीं है। हिस्ट्री एक बहुत ब्रॉड सब्जेक्ट है, बहुत चीज़ें हैं, बहुत चीज़ों से मिलके बनी है, बहुत लंबे समय उसमें लगा है। तो उन चीज़ों को हम यहाँ देखेंगे कौन-कौन से सोर्सेज हैं। अगर हम सोर्सेज की बात करें तो हिस्ट्री के जो, जो अगर सोर्सेज हैं तो उनको हम दो भागों में डिवाइड कर सकते हैं। फर्स्ट है लिटरेसी एंड सेकंड है आर्कोलॉजिकल। अब जो ये लिटरेसी साहित्य, जो साहित्य है, ये देखिए बहुत वर्षों लगे इनको बनने में और अलग-अलग टाइम पे इनको बना के कई लोगों ने है ना उसमें योगदान दिया। तो उनसे हमको क्या चीज़ मिली, उनसे हमको हिस्ट्री में ये जानने को मिला कि उस समय जो सोशल, इकोनॉमिक, पॉलिटिकल जो चीज़ें थी वो किस प्रकार की थी, इन चीज़ों को हमें समझने के लिए हिस्ट्री में जो साहित्य है उनको हमें समझना पड़ेगा, उनको हमें पढ़ना पड़ेगा, उनको हमें देखना पड़ेगा। और दूसरा है जो आर्कियोलॉजिकल है, इसमें क्या है, जैसे हम देखते हैं कॉइन्स, सिक्के हम देखते हैं, आपने मोहनजोदड़ो देखा होगा और उसको पढ़ा है आपने, है ना, हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, सिंधु घाटी सभ्यता। तो इनमें देखिए आपको बहुत सारी मोहर मिली, मूर्तियाँ मिली, मनके मिले, है ना। इसी तरह आपने देखिए अलग अलग टाइम पे आपने देखा है कि स्तंभ देखे होंगे आपने, है ना। आपने पढ़ा कि अशोक का स्तंभ पढ़ा है, प्रभु भद्रबाहु अभिलेख पढ़ा आपने। तो ये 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 सब क्या, ये सब क्या था, ये सब आर्कियोलॉजिकल जो सोर्सेज हैं हिस्ट्री के, तो इन्हें भी हम इस चैप्टर में देखेंगे। नेक्स्ट चलते हैं। देखिए अब हम जो लिटरेसी सोर्सेज है उनको हम दो भागों में डिवाइड करेंगे। फर्स्ट है रिलीजन्स, है ना, और दूसरा है नॉन रिलीजन्स, है ना। पहला धार्मिक और दूसरा अधार्मिक, है ना। अब जो देखिए धार्मिक साहित्य, अब देखिए हम इसको आगे जब इसको समझेंगे तो आपको देखने को मिलेगा आगे। हम चलते हैं आगे, देखिए अब देखिए अगर हम रिलीजन्स जो लिटरेसी उसके बारे में देखें तो हमको देखा जो ब्राह्मण जो लिटरेसी है वो हमको देखने को मिलेगा। अब उसमें क्या है, उसमें देखिए आप, उसमें है जो हिंदू जो सभ्यता है जिसको हम वैदिक सभ्यता बोलते हैं, है ना, तो उससे जुड़ी हुई जो जितने भी चीज़ें हैं, है ना, जो जितना भी लिटरेसी है वो वहाँ हमको देखने को मिलेगा। अब देखिए अब क्या क्या देखने को मिलेगा, देखो वेदास, है ना, तो इसका अदर नेम, इसको किस और नाम से भी जानते हैं, श्रुति, है ना। अब श्रुति क्यों? क्योंकि इनको सुना जाता था, बहुत लंबे टाइम बाद इनको लिखा गया। अब अगर इसका हम एक्चुअली डेट मालूम करना चाहें तो ऐसा डेट का कोई सोर्स नहीं है हमारे पास, कोई ऐसा संभव नहीं है इतिहास में कि ये मालूम कर लिया जाए कि ये कब लिखे गए। लेकिन क्योंकि इनको लंबे तो क्या होता था कि जो उस समय इतिहास में अगर देखें तो ब्राह्मण लोग क्या करते थे, इन्हें सुनाते थे, लोग सुनते थे, वो सामने बैठ कर उनको सुनाते थे, बाद में जो सुनने वाले थे वो अगली पीढ़ी को उसको हस्तांतरित करते थे। तो इस तरह से ये श्रुति कहलाए। अगर हम आगे इसको देखें तो the word of Vedas come for the from the root with, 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 with मानी आप देखिए टू now means knowledge, यानी ज्ञान।
तो जो अगर वेद को हम देखें तो वे, जो वेद सब कहाँ से वेद का अर्थ क्या है? वेद का अर्थ क्या है? ज्ञान, नॉलेज है। तो there are four Vedas, चार वेद हैं, हम उनको देखते हैं। पहला है ऋग्वेद, दूसरा है सामवेद, तीसरा है यजुर्वेद और चौथा है अथर्ववेद। तो चारों वेद है, इसमें सबसे प्राचीन वेद अब देखें तो फर्स्ट जो वेद है ऋग्वेद सबसे प्राचीन है, बहुत महत्वपूर्ण है। और वेदों से क्या मिलता है हमको? वेदों से हम इतिहास में वो चीज़ें हमको देखने को मिलती है कि हमें जो संस्कृति है, कल्चरल है, जो सोशल ताना बाना है, जो आ, हमें राजनीतिक व्यवस्था है, उन्हें देखने को मिलता है। इसी तरह देखें कि दूसरा अगर साहित्य की तरफ चले हम तो देखिए रामायण, रामायण जो हमारे संस्कृत एपिक्स हैं, दो एपिक्स हैं, रामायण और महाभारत। अब देखिए रामायण आप सब जानते हैं, रामायण और महाभारत के बारे में, तो भगवान राम के बारे में, उनके चरित्र के बारे में, तत्कालीन जो व्यवस्था है, राज व्यवस्था है, जो तत्कालीन सामाजिक व्यवस्था है, जो तत्कालीन संस्कृति है, परंपरा है, उनके बारे में हमें रामायण से मिलता है। इसी तरह महाभारत। आगे देखें तो पुराण, पुराणों से भी हमें बहुत कुछ मिलता है, है ना। आप देखिए टोटल नंबर ऑफ पुराण तो अठारह पुराण है, हैं। कुछ अगर मैं आपको बताऊं तो शिव पुराण, ब्रह्म पुराण, गरुड़ पुराण, मत्स्य पुराण, तो इस तरह के बहुत सारे पुराण हैं जिनमें भी हमको इतिहास के बारे में जानकारी मिलती है। नेक्स्ट चलते हैं। अब देखिए वैदिक साहित्य हमें हमने देखा कि एक सोर्स है वैदिक साहित्य, तो बुद्ध बुद्ध लिटरेसी, तो बौद्धकालीन व्यवस्थाएं भी हमको देखने को मिलती है। जो बौद्ध धर्म है उन्होंने भी कुछ दिया होगा। अब वो जो उन्होंने हमको दिया है वो भी हम यहाँ पढ़ेंगे क्योंकि उनका भी बहुत बड़ा साहित्य है। अब देखिए it was written in the Pali and Prakrit language. बौद्ध जो साहित्य है वो दो भाषाओं में लिखा गया है, पाली भाषा और प्राकृत भाषा। अब प्रारंभिक जितने भी बौद्ध साहित्य हैं अगर उन्हें देखेंगे आप तो वो पाली भाषा में लिखे गए हैं, बाद में प्राकृत भाषा में आए, ऐसा नहीं है। अगर वर्तमान में देखें तो कहीं जापानीज में है, चीनी में, कहीं और भाषाओं में भी इसको देखने को मिल जाएगा आपको, है ना। लेकिन मूल रूप से बौद्ध साहित्य हमें पाली भाषा में, प्रारंभिक जो बौद्ध साहित्य है वो पाली भाषा में हमको मिलेगा क्योंकि वो संस्कृत के बिल्कुल समीप भाषा है।
आगे देखिए, the Buddhist literacy are now as Tripitaka. जो बौद्ध साहित्य है उन्हें त्रिपिटक के नाम से जाना जाता है। और ये कितने, ये तीन हैं। फर्स्ट सुत्त पिटक, दूसरा विनय पिटक और तीसरा है अभिधम्म पिटक। ये जो बौद्ध साहित्य है इसमें बौद्ध धर्म से जुड़ी हुई शिक्षाएं, मान्यताएं और बौद्ध के जीवन काल से जुड़ी हुई चीज़ों का इसमें उल्लेख मिलता है। इसी तरह हम जैन लिटरेसी को देखेंगे। The Jain literacy are now as Siddhanta and Agama. जो जैन साहित्य है इन्हें हम सिद्धांत और आगम के नाम से जानते हैं। देखिए, देखिए जितने भी जो जैन साहित्य हुए उन्हें हम आगम, आगम के बोलते हैं, उन्हें सिद्धांत हम बोलते हैं। इसी तरह it was written in the, it was written in the Prakrit language. तो इन्हें देखिए, हमने इससे पहले पढ़ा बौद्ध साहित्य। बौद्ध साहित्य किसमें था? पाली भाषा में। और जैन साहित्य किसमें है? प्राकृत भाषा में। तो जैन साहित्य को हम प्राकृत भाषा में लिखे गए, जितने भी जैन साहित्य हैं वो प्राकृत भाषा में लिखे गए। तो हमें अगर जो लिटरेसी के बारे में हम जो पढ़ रहे हैं, जो साहित्य के बारे में पढ़ रहे हैं, तो हम देखिए वैदिक साहित्य पढ़ लिया, हमने देखिए बौद्ध साहित्य पढ़ लिया और हमने जैन साहित्य पढ़ लिया। तो हमने साहित्य के क्षेत्र में तीन सोर्सेज को हमने पढ़ लिया है। आगे देखेंगे नॉन रिलीजन्स लिटरेसी। अब जो नॉन रिलीजन लिटरेसी है उसमें देखते हैं धर्मशास्त्र और धर्मश्रुति। अब देखिए जो धर्मशास्त्र है, बहुत सारे धर्मशास्त्र अलग-अलग टाइम पे लिखे गए, उनका संबंध किसी धर्म विशेष से नहीं था, लेकिन उनसे भी हमें बहुत सारी जानकारी मिलती है। अब देखिए मौर्य काल में लिखे गए, गुप्त काल में लिखे गए हैं, तो अलग-अलग जो राजाओं के काल में जो चीज़ें लिखी गई उनसे भी हमें साहित्य, उन साहित्य से भी हमें सामाजिक व्यवस्था का, सांस्कृतिक व्यवस्था का, राजनीतिक व्यवस्था का, अर्थव्यवस्था का हमको जानकारी मिलती है, उल्लेख उनमें किया गया है। आप देखिए अर्थशास्त्र, विष्णुगुप्त चाणक्य, इन्होंने अर्थशास्त्र लिखा। तो अर्थशास्त्र में, अर्थशास्त्र में क्या है कि तत्कालीन जो राजनीतिक व्यवस्था है, एक बहुत अच्छा ग्रंथ है, इसमें सारी राजनीतिक व्यवस्था, पूरा जो ये अर्थशास्त्र है विष्णुगुप्त चाणक्य के लिखा हुआ है, ये पूरा राजनीतिक व्यवस्था को समर्पित है। बहुत अच्छे से इसमें राजनीतिक व्यवस्था का उल्लेख किया गया है। अभिज्ञान शाकुंतलम, अब देखिए कालिदास के द्वारा लिखी गई है। महाकवि कालिदास ने संस्कृत में अभिज्ञान शाकुंतलम की रचना की है और वो देखिए उसमें जो राज्य रा, राज्य व्यवस्था है, हैं और उसका उल्लेख किया गया है, है ना। और इसमें देखिए जो साहित्यिक भाषा है, बहुत उन उम्दा किस्म की साहित्यिक भाषा का प्रयोग किया गया है। बुद्ध चरितम, हर्षचरित्र, मुद्रा राक्षस, संगम और संगम और किरातार्जुनीयम और इस तरह के बहुत सारे साहित्य उसमें लिखे गए हैं। ये जो साहित्य हैं इनका, इनको समझना बेहद ज़रूरी इसलिए है कि इनका किसी धर्म विषय से संबंध नहीं है, लेकिन अलग-अलग समय पर जब इनको लिखा गया तो उस समय की राजनीतिक व्यवस्था का, सांस्कृतिक व्यवस्था का, उस समय की सामाजिक व्यवस्था का उल्लेख, जानकारी इसको हमको इससे मिलती है। आगे देखते हैं। अब देखिए जो सोर्सेज थे हमारे पास, रिलीजन्स और नॉन रिलीजन्स है, अब उनके बाद भी हमको एक और सोर्स हमको दिख रहा है यहाँ पे, है ना, क्या है, फॉरेन जो लिटरेसी है उनसे, विदेशी साहित्य से, जो, जो विदेशी लोग हमारे यहाँ आए, विदेशी यात्री, उन्होंने भी बहुत अच्छी तरह से हमें ये चीज़ें बताई। आप देखिए ग्रीक आए, रोम आए, रोमन आए और चाइनीज़ भी आए। आपने आगे हम इसको पढ़ेंगे कि हमारे यहाँ फायान और हेनसांग आए हैं और उन्होंने है ना जो अपनी यात्राओं के माध्यम से पूरी राजनीतिक व्यवस्था का वर्णन किया, सामाजिक व्यवस्था का वर्णन किया और बहुत गहन उन्होंने अध्ययन किया, तो वो भी आगे हमको देखने को मिलेगा। अब यहाँ हमने साहित्यिक जो सोर्स तो हमने देख लिए, अब हम देख रहे हैं आर्कियोलॉजिकल सोर्स। अब देखिए आर्कियोलॉजिकल सोर्स में देखिए जो समय समय पर बहुत सारी चीज़ें हमने को देखने को मिली है। अब देखिए स्तंभ, अब देखिए बहुत सारे ए, ए, आपने देखा होगा कहीं मंदिर में शिलालेख, जो मिलते हैं, कई बार देखा होगा खुदाई में सिक्के मिलते हैं, कई बार देखा होगा मोहरें मिलती है। उनसे हमें क्या पता लगता है? उनसे हमें पता लगता है कि उस समय की जो व्यवस्थाएँ हैं वो किस तरह की थी, आर्थिक स्थिति किस तरह की थी, क्या चीज़ें प्रचलित थी, किस तरह के आदेश और अध्यादेश निकाले गए थे। इन सब चीज़ों की जानकारी हमें इनसे मिलती है। ये भी एक सोर्सेज है। आइए देखते हैं। तो पहले देखिए, सबसे पहला जो हम देख रहे हैं कि स्तंभ, दूसरा है कोइन। कोइन, कोइन में क्या है? अब देखिए सिक्के, हमने को देखो गुप्त काल में अलग तरह के सिक्के, मौर्य काल में अलग तरह के सिक्के चले हैं। उससे आगे देखिए वैदिक, वैदिक काल में मुद्रा का प्रचलन कुछ और तरीके का था। वहाँ आप और आगे आएंगे तो बुद्ध और जैन और फिर मुस्लिम और इस तरह का जो अलग-अलग समय को हम डिवाइड करेंगे, इतिहास को अलग-अलग समय में अगर उसको विभाजित करेंगे तो हमें देखेंगे कि अलग-अलग समय पे जो प्रचलित मुद्राएं थी, अलग-अलग राज्यों में जो प्रचलित मुद्राएं थी, अलग-अलग राज्य, राजाओं में के काल में जो प्रचलित मुद्राएं थी, उनमें भी हमको भिन्नता देखने को मिलती है। और उनसे क्या हमें पता लगता है, उस समय की जानकारी मिलती है, राजनीतिक व्यवस्था की, आर्थिक व्यवस्था की, संस्कृति की, सामाजिक व्यवस्था की। सील्स, मूवमेंट्स और स्पेक्टर। देखिए बूथ, बूथ इस पर अब देखिए जो बहुत सारे समय पे खुदाई हुई, हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, सिंधु घाटी सभ्यता, तो बहुत सारे बूथ निकले, है ना। ऐसे निकले विभिन्न प्रकार की आकृतियाँ, मूर्तियाँ निकली। उससे हमें ये पता लगा कि उस समय की सांस्कृतिक मान्यताएं किस तरह की थी। क्या वो उस समय के लोग मूर्ति पूजा करते थे? क्या उस समय के लोग इस तरह की कला से परिचित थे? क्या वो लोग के जीवन में उस तरह की जो घटनाएं थी वो क्या उस उनके रोजमर्रा के जीवन में शामिल थी? इन सब चीज़ों को जानकारी हमें जो और आर्कियोलॉजिकल जो चीज़ें हैं उनसे हमें मिलती है। स्कल्पचर भी हमें साहित्यिक जानकारी देते, हमें इतिहास की जानकारी देते हैं। जब भी हम इनको देखते हैं तो उस समय की जो सांस्कृतिक व्यवस्था है, उनकी मान्यता है, क्या वो इस तरह की जो मूर्ति कला है उससे परिचित थे? क्या वो जो मूर्ति में जो घटनाएं दिख रही है, इस पर, इस प्रकार में जो घटनाएं दिख रही है, क्या वो उनके रोज़मर्रा के जीवन में शामिल थी? इनकी जानकारी हमें आर्कियोलॉजिकल जो सोर्सेज है उनसे मिलती है। तो अगर हम इस जो आज हमने पढ़ा, इस पूरे जो विषय है उस पर अगर हम देखें तो हमें एक चीज़ मिलती है कि जो सोर्सेज हैं वो दो भागों में हम उसको देख सकते हैं, एक साहित्यिक और दूसरा आर्कियोलॉजिकल। जो साहित्यिक हैं उन्हें भी हम दो भागों में बांट सकते हैं। पहला कौन सा है? पहला है धार्मिक और दूसरा है नॉन रिलीजन्स। पहला रिलीजन्स और दूसरा नॉन रिलीजन्स, है ना। अब देखिए रिलीजन्स को भी हम अगर देखें तो रिलीजन्स को भी हम दो भागों में, कैसे तीन भागों में हम उसको बांट सकते हैं। पहला वैदिक साहित्य है, दूसरा बौद्ध साहित्य और तीसरा जैन साहित्य। इसी तरह हम नॉन रिलीजन्स को भी देख सकते हैं। नॉन रिलीजन्स में क्या है कि बहुत सारे जो साहित्य लिखे गए, बहुत सारे जो नाटक लिखे गए, बहुत सारे जो ग्रंथ लिखे गए, अलग-अलग राजाओं के काल में अलग-अलग विद्वानों ने उसको लिखा। उनका किसी एक धर्म से संबंध नहीं था, लेकिन तत्कालीन सामाजिक व्यवस्था से, तत्कालीन राजनीतिक व्यवस्था से, तत्कालीन सांस्कृतिक व्यवस्था से उनका संबंध था। उनकी जानकारी हमें उनसे मिलती है। इसी प्रकार अगर हम आर्कियोलॉजिकल हम चीज़ों को देखें तो वहाँ भी हमें बहुत सारी चीज़ें मिलती है जिनसे हम हमारे साहित्य को जान सकते हैं। बहुत सारे सोर्सेज मिलते हैं। फिर चाहे वो स्पुत हो, वो चाहे फिर कॉइन हो, सिक्के हों, वो चाहे फिर सील हो, या फिर वो बहुत सारे मोमेंट्स हो, या फिर कोई भी मूर्ति वगैरह इस प्रकार हो। तो हम इन चीज़ों को, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिन्हें हम जोड़कर हम एक साहित्य को समझ सकते हैं और इन सब चीज़ों ने साहित्य को जानने में हमारी मदद की है। तो इन सब चीज़ों को हमने यहाँ देखा, समझा, आगे भी हम इसको और समझेंगे।